आपको स्कोडा ऑक्टाविया तो पसंद होगी, खास करके उसका परफॉर्मेंस। अगर मैं आपको कहूं कि आपको सिमिलर परफॉर्मेंस मिलेगा at almost half the price और आपको पेट्रोल का महंगा बिल भी नहीं भरना पड़ेगा, तो आप क्या कहेंगे? नहीं मानेंगे ना? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रिक कार के बारे में, which is the Mahindra XUV400। अभी हमने आपके लिए इस पे काफ़ी वीडियोस तो ऑलरेडी बना दिए, बट आज बारी है Asli Test करने की। ये हमारा पहला इलेक्ट्रिक कार का Asli Test होने वाला है। यहाँ पे हम practicality पे पूरे टेस्ट करेंगे, स्पेस कितनी है सेकंड रो में, बूट में कितनी जगह है, परफॉर्मेंस के साथ साथ हैंडलिंग कैसी है गाड़ी की, ride quality. We are gonna cover a lot of elements जो कोई और आपके लिए कवर नहीं करेगा, एंड साथ में आप शोरूम पे जाके ये सब चीज़ें टेस्ट ड्राइव नहीं कर सकते हो। सो, ये वीडियो डिटेल्ड होने वाला है। Watch this video till the end. What are we waiting for? Let's go. तो गाइस शुरू करते हैं एक्सटीरियर के साथ। यहाँ पे हम डिज़ाइन के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने हमारे बाकी के वीडियोस देखे जहाँ पे हमने डिज़ाइन एलिमेंट्स के बारे में डिटेल में बात की है। ओके, सो, uh, अगर नहीं देखा है आपने तो मैं लिंक छोड़ रहा हूँ आई बटन, एक बार जाके वहाँ देख लीजिए आप। तो पहली चीज़ आप नोटिस करोगे कि इस गाड़ी की ग्रिल बंद है, इससे इसका एरोडायनेमिक्स बेटर होता है। इन शॉर्ट अगर बोल दूँ तो गाड़ी की रेंज बढ़ाने के लिए ये सब चीज़ें की जाती है। इसमें जो हेडलैम्प्स आते हैं वो प्रोजेक्टर आते हैं लो बीम्स के लिए, और हाई बीम में आपको रेगुलर हैलोजन्स मिल जाते हैं। लाइट का ओवरऑल थ्रो जो है वो डिसेंट है, but spread is pretty good. इसमें आपको 16 इंच के व्हील्स आते हैं, I mean disc brakes front में हैं एंड रियर में भी दिए जाते हैं, यानी कि अगर आप लोअर वेरिएंट भी लेते हैं उसमें भी आपको चारों डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, which is a very good point यहाँ पे।
XUV400 की अगर चाबी देखते हो इसमें lock, boot open and unlock का फीचर दिया गया and it's a flip key as well.
XUV400 जो है सबसे वाइडेस्ट है और साथ ही में व्हील बेस भी उसका सबसे बड़ा है, यानी कि पहले पहिए से पीछे के पहिए तक की अगर हम लेंथ देखते हैं तो वो सबसे बड़ा आ जाता है। और जो आपका फ्यूल टैंक जो रहता है जनरली इसमें आपको चार्जिंग पोर्ट रहता है, तो वो आपको आगे लेफ्ट साइड पे फेंडर पे दे दिया गया है इसमें। ओके, रूफ रेल्स आते हैं, आपको पैसिव एंट्री मिल जाती है from the driver side. Rear से अगर आप इसको देखते हैं तो आपको इसमें एलईडी टेल लैंप्स दिए गए हैं जो काफ़ी शार्प लगते हैं।
गाड़ी में चढ़ने उतरने में रियर में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। गाड़ी की हाइट डिसेंट इनफ है, so it's not very high या एकदम भी लो नहीं है, तो इस वजह से चढ़ने उतरने में प्रॉब्लम नहीं है। And rear door decent enough खुलता है, फ्रंट डोर काफ़ी ज़्यादा वाइड भी खुल जाएगा, जिससे आप एक्स्ट्रा अगर आपको you know एक्सेस चाहिए to get in the car, it's quite easy to do that with it.
By the way, अगर आप चाहते हो कि हम इन गाड़ियों का कंपैरिजन करें, इसका कंपैरिजन करें with other EVs, so let me know in comments right away. अब जाते हैं गाड़ी के अंदर to show you what else is different. Interior four W के अगर आप देखते हैं तो इसका फिट फिनिश काफ़ी बढ़िया है एंड क्वालिटी भी अच्छी है। अब इसमें आपको हार्ड प्लास्टिक्स आते हैं डोर पे भी, बट ओवरऑल इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। अब जो ड्राइवर के टच पॉइंट्स है वो तीनों सॉफ्ट है, तो स्टीयरिंग व्हील की बात कर दी, या अगर आप अपना आर्म रखते हैं लेफ्ट साइड या राइट साइड पे, ये सारे सॉफ्ट पॉइंट्स आपको मिल जाते हैं इसमें। सीट्स जो है इसकी सबसे कंफर्टेबल है। इनफैक्ट अगर आप ये कैटेगरी या एक कैटेगरी ऊपर में भी देखते हैं तो इसकी seats one of the most comfortable है इन ऑल cars. वाइड है अच्छी खासी, लंबे ट्रिप पे अगर आप जाते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी एंड साथ ही में आपको साइड में सपोर्ट गुड इनफ है। तो अगर आप काफ़ी वाइड है तो आपको इस पे बैठने में प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप काफ़ी लीन है इन दैट केस ऑल्सो आप इसकी सीट्स पे कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। थाई सपोर्ट भी अच्छा है। तो ओवरऑल जो सीट कंफर्ट एस्पेक्ट है वहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा पॉइंट स्कोर करती है। सीट जो है इसकी मैन्युअली एडजस्टेबल है दोनों फ्रंट वाली, और स्टीयरिंग व्हील में आपको हाइट एडजस्टमेंट मिलता है। टच स्क्रीन अगर आप इस गाड़ी का देखते हो तो यहाँ पे आपको अच्छा खासा डिस्प्ले आ जाता है, ब्राइटनेस अच्छी है, रिस्पॉन्स में कोई दिक्कत नहीं है एंड ओवरऑल यूआई काफ़ी सिंपलिस्टिक है टू अंडरस्टैंड।
रिवर्स कैमरा गाड़ी का काफ़ी अच्छा है विजिबिलिटी में एंड डायनेमिक भी है, तो इससे आपको एक्स्ट्रा असिस्टेंस भी मिल जाता है। नाइट में थोड़ा बहुत नॉइज आपको क्लियरली दिखाई देगा, बट ऐसे नहीं कि आपको प्रॉब्लम होगी to park the car even in sheer dark.
अब इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों अवेलेबल कराया गया है। अब सुनते हैं इसकी म्यूजिक क्वालिटी। वैसे इस गाड़ी में काफ़ी सारे फीचर्स आते हैं जो लिस्ट में आपके लिए यहाँ शेयर कर रहा हूँ। अ, कुछ कुछ बता दूँ तो लेदरेट अपहोल्स्ट्री है, स्टीयरिंग व्हील पे लेदर रैप है और साथ ही में आपके पास है सनरूफ। तो ऐसे काफ़ी सारी चीज़ें इस गाड़ी में आ जाती है। सेफ्टी के मामले में भी इसमें काफ़ी कुछ दिया गया है। पहले तो ये एक 5 स्टार रेटेड प्लेटफॉर्म है, तो X U V three W और फोर डब्ल्यू सेम प्लेटफॉर्म पे बनाई गई है और उसने ऑलरेडी जी एन कैप में 5 स्टार स्कोर की है, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी पे हमें शक नहीं है। साथ में सेफ्टी फीचर्स भी काफ़ी सारे अच्छे, airbags, A B S plus C B D, और रनिंग चेंजेस गाड़ी में बहुत जल्द आने वाला है। जब प्रोडक्शन मॉडल आएगा तो प्री प्रोडक्शन गाड़ी है, जब, अ, प्रोडक्शन गाड़ी आएगी तो उसमें ई एस पी भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा साथ ही में। तो लिस्ट काफ़ी लंबी है फीचर्स की एंड इवन सेफ्टी फीचर्स की on the X U V four W.
अब इस गाड़ी में आपको काफ़ी सारे स्टोरेज स्पेसेस मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप डोर पैड देखते हैं तो वहाँ पे एक बड़ी एक लीटर की बॉटल बैठ जाएगी, आगे और एक स्पॉट है जहाँ पे आपकी छोटी साइज़ की बॉटल बैठ जाएगी, एंड उसके बाजू में डोर पैड में ही और जगह जहाँ पे आप अपने पेपर्स, बुक्स, काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ रख सकते हो क्वाइट ईजिली। फिर आपका ग्लव बॉक्स भी काफ़ी बड़ा है, दो से तीन बॉटलें इजीली बैठ जाएगी, जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन। तो स्टोरेज अच्छी खासी है वहाँ पे। ग्लव बॉक्स के ऊपर भी आपके पास स्टोरेज है टू कीप योर फोन और समथिंग एल्स एक्स्ट्रा, अगर पेन वगैरह कुछ रखनी है तो वहाँ पे भी आपके पास स्टोरेज स्पेस दी गई है। फिर सेंटर में आपके पास आगे स्टोरेज स्पेस है, आपके पास दो कप होल्डर्स आ जाते हैं और साथ ही में आपके आर्म रेस्ट के नीचे भी आपको अच्छी खासी स्टोरेज है टू कीप अ फोन और maybe a lot more things also. तो अगर मैं चार्जिंग पॉइंट्स की बात कर लूँ इस गाड़ी में, तो आपके पास एक 12 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट है और एक यूएसबी चार्जिंग पॉइंट है जिसे आप कार प्ले या एंड्रॉयड ऑटो चला सकते हो। एक आपके पास ऑक्स केबल भी है, तो अगर आप पुराना टाइप का कोई फ़ोन यूज़ कर रहे हो जिसमें आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक लगता है तो आप अपना म्यूज़िक भी उसे डायरेक्टली बजा सकते हो। पीछे की सीट जो है एक बहुत बड़ा एडवांटेज है XUV400 को। आपके पास अच्छा खासा नी रूम है, हेडरूम भी बहुत अच्छा है और गाड़ी जो है ना काफ़ी वाइड है, चौड़ी है ये, तो इस वजह से तीन लोग जब यहाँ बैठते हैं तो काफ़ी कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। तीनों के पास एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी दिया गया है और मान लीजिए अगर दो लोग ट्रैवल करते हैं देन इन दैट केस आपके पास यहाँ पे एक आर्मरेस्ट भी मिल जाता है जिससे आप कंफर्टेबली दो लोग बैठ के जा सकते हैं। वैसे सीट का रिक्लाइन भी अच्छा है जिस वजह से आप यहाँ इंजॉय कर सकते हो बैक सीट पे बैठना। थाई सपोर्ट डिसेंट इनफ है। ओवरऑल गाड़ी का जो एरीनेस क्वेश्चन है वो ज़्यादा है क्योंकि आपके पास काफ़ी बेज एलिमेंट्स है पिलर्स पे, तो इस वजह से गाड़ी काफ़ी खुली खुली फील होती है एंड है स्पेशियस गाड़ी। सो इस वजह से तीन लोग पीछे आराम से बैठ के जा सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। स्टोरेज स्पेस पीछे भी आपके पास सिमिलर है, एक एक लीटर की बॉटल डोर पैड में बैठ जाती है और एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है डोर पैड में जिसे आप इजीली यूटिलाइज कर सकते हैं। और साथ ही में आपके पास आर्म रेस्ट में भी अच्छी खासी स्टोरेज स्पेस है for two cups as well. वैसे अगर आप इसकी बूट देखते हैं तो यहाँ पे एक फुल साइज बैग, एक मीडियम और एक स्मॉल बैग आराम से बैठ जाता है और फिर भी काफ़ी जगह बची है in the boot for more extra stuff to go in. वैसे इस गाड़ी का बूट स्पेस सबसे बड़ा है इन दिस एंटायर कैटेगरी अगर मैं सारी ईवीज को कंपेयर करूँ फिलहाल ये प्राइस पॉइंट में जो आती है। एंड साथ ही में इसमें जो स्पेयर टायर आता है वो 16 इंच का ही आता है, पर वो 16 इंच का टायर थोड़ा पतला है, यानी कि आप इसे स्पेयर व्हील की तरह ही यूज़ कर सकते हैं, फुल टाइम नहीं यूज़ कर सकते हैं। और इसकी सीट जो है रियर वाली उसे 60-40 स्प्लिट भी दिया गया है, जिस वजह से आप अपनी बूट को और बड़ा बना के ज़्यादा प्रैक्टिकली स्पेस यूज़ कर सकते हैं। अब बारी है इस गाड़ी को ड्राइव करने की, कर देते हैं इसको स्टार्ट।
एकदम साइलेंट। डाल देते हैं इसको in the L mode drive की जगह, क्योंकि वो एक वन पेडल ड्राइविंग मोड है। हैंड ब्रेक रिलीज कर देते हैं अभी और यहाँ से चलते हैं हम। तो ओवरऑल इस गाड़ी का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है इसका acceleration. It can not be compared. मतलब जो ओवरऑल आपको इसमें थ्रिल मिलेगा ऑफ ड्राइविंग वो शायद ही कोई और गाड़ी दे पाएगी जस्ट लाइक दिस, एटलीस्ट ये प्राइस पॉइंट में या इससे काफ़ी ज़्यादा प्राइस पॉइंट पे भी आप देख लो। और इसमें तीन ड्राइविंग मोड्स आते हैं, fun which is more like a normal mode, fast जहाँ पे थोड़ा ज़्यादा स्पोर्ट मिलता है, and fearless is more like a hyper mode, मतलब बहुत ही ज़्यादा पावर आपको यहाँ मिलता है। एंड वो पावर इज द प्लेस जहाँ पे आप चलाओगे गाड़ी बोलोगे यार बहुत मज़ा आ गया। In fact I have a friend who is taken an Octavia, उसने भी ये गाड़ी चलाई एंड ही इज लाइक ओ क्या पावर है इसमें। So it talks a lot about the power. और जो वन पेडल ड्राइविंग है उसमें मैंने सिर्फ अभी एक्सीलेटर छोड़ दिया, गाड़ी यहाँ धीरे धीरे करके रुक गई। तो इसको आपको थोड़ा टाइम लगेगा टू अंडरस्टैंड कि आपको एक्सीलेटर कब छोड़ना है। कई कई केसेस में आपको थोड़ा ब्रेक भी दबाना पड़ता है, बट एक्सीलेटर छोड़ के अगर आप रुक जाते हो या ये स्पीड कम होती है, इससे आपका ओवरऑल रेंज बेटर होता है गाड़ी का। वैसे इसका क्लेम्ड रेंज जो है 456 किलोमीटर्स का है, पर रियल लाइफ में आप 300 350 का ऑलमोस्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब क्योंकि मैं थोड़ी लो स्पीड्स पे हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ, गाड़ी को डाल दिया फियरलेस में और एक्सेलरेशन देखिए आप। <laughs> बहुत ही ज़बरदस्त पावर है इसको। सो ओवरऑल जो पावर आपको इस गाड़ी में मिलता है दैट्स एक्चुअली अनकम्पेरेबल। इवन जो इस गाड़ी की हैंडलिंग है बहुत ज़बरदस्त है। आप इसे you know घाट्स पे चलाओ, हाई स्पीड स्टेबिलिटी की बात कर लो, सिटी में चलाने की बात कर लो, आपको कभी भी ओवरटेक करने में या तेज़ जाने में या टर्न्स पे भगाने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और काफ़ी कॉन्फिडेंस अस्पायरिंग गाड़ी है। अच्छा, इसका स्टीयरिंग व्हील भी बहुत लाइट है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा लाइवली भी है। आपको ऐसे नहीं फील होगा कि ये स्टीयरिंग डिस्कनेक्टेड फील होता है विद the with the wheels. आपको हर बार वो एक कनेक्ट भी फील होगा और आप ये गाड़ी चलाओगे ना, you will fall in love with it very easily. Plus आपको बॉनेट के एजेस भी यहाँ दिखते हैं, तो इस वजह से getting use to the car भी आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। सो ओवरऑल इस गाड़ी की सबसे बड़ी खासियत ये कि अगर आप इसे एक बार चलाओगे, आपको बोलते हैं ना, you will fall in love with it. तो दैट इज वेयर ये गाड़ी क्लियरली एक्सेल करती है। और साथ ही में इस गाड़ी को अगर हम सिटी में चलाएंगे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। राइड क्वालिटी भी गाड़ी की बहुत ज़बरदस्त है। फ्रंट रो, बैक सीट, कहीं पे भी आपको ज़्यादा बाउंसी नहीं फील होता है। हमने स्पीड ब्रेकर टेस्ट भी किया तो वहाँ पे भी ये गाड़ी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है एंड तीनों पैसेंजर्स काफ़ी कंफर्टेबल थे in it. Okay, one more area, अगर आपको पहाड़ पे चढ़ाना है तो क्या आप इसमें आराम से चढ़ा सकते हो।
जो ईज ऑफ ड्राइविंग इस गाड़ी का है, जो पावर ये आपको देती है at any given point of time, जो इसका रिस्पॉन्स है, मतलब मेरे को तो मजा आता है इसको सिर्फ एक्सीलेटर दबा के चलाने को, बट ओवरऑल जो आपको रिस्पॉन्स मिलता है, आप कहीं पे भी आराम से चढ़ सकते हो with a fully loaded car too.
Braking test में भी गाड़ी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है।
विजिबिलिटी में एक और एक एरिया आ जाता है, इसका जो पिलर्स है ये बहुत ज़्यादा थिक नहीं है, तो इस वजह से आपको विजिबिलिटी में यहाँ प्रॉब्लम नहीं होगी। मिरर की साइज भी अच्छी खासी है, तो आपको वहाँ पे भी प्रॉब्लम नहीं आएगा in terms of overall visibility. तो इससे पहले अगर आप छोटी गाड़ी चला रहे थे और आप इसे पहले बार चला रहे हो, आपको बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं फील होगा। You can just get used to it in absolutely no time. So अगर फॉर एग्जांपल आपको एक गाड़ी चाहिए जो आप खुद सिटी में चलाने वाले हो and you need something that's fun, fast and साथ में आपको you know, uh, एक अच्छा रिस्पॉन्सिव गियर बॉक्स भी चाहिए, तो आपके लिए ये एक बहुत ज़बरदस्त चॉइस बन जाती है वहाँ पे। अब सवाल ये उठता है कि आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं। सो गाइज, ये हो गया हमारा drive part. Now what is important for you, let's talk about it. गाड़ी बंद कर दी मैंने एंड here we are. अब देखिए, XUV400 बहुत ही स्पेशियस गाड़ी है, काफ़ी प्रैक्टिकल है, बूट स्पेस बड़ी है, सेकंड रो में अच्छी खासी स्पेस है, performance, ride, handling is one of the best in that entire category. तो ये सब चीज़ों की आपको चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, एक काफ़ी ज़बरदस्त एंड स्ट्रॉन्ग प्रोडक्ट है। और अगर आपको आउटराइट परफॉर्मेंस चाहिए, आई थिंक आपको कोई और प्रोडक्ट देखने की ज़रूरत ही नहीं है। You can just go and pick up the XUV400। अब अगर आप चाहते हो कि मैं इसका कंपेयर करूं with other SUVs in this category जो इलेक्ट्रिक आती है, तो मुझे कमेंट्स में बताइए प्लीज़। एंड हमने अभी तक एक भी इलेक्ट्रिक कार का कंपेयर नहीं किया है, so this could be our first compare जो हम आपके लिए कर सकते हैं। So that is one thing. And अगर आप अभी भी कंफ्यूज है कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, आप एक फ़ोन कॉल पे जुड़ के हमसे अपने डाउट्स क्लैरिफाई कर सकते हो। ऐसी कोई सर्विस नहीं देता है आपको, हम ही देते हैं। और जिन लोगों से आप बात करते हैं वो सारे एक्सपर्ट्स हैं। और ऐसे नहीं कि आपको समझो लेट्स से फोर डब्ल्यू, आपको हमने समझो फोर डब्ल्यू रिकमेंड की और उसके बाद आपको you know call आने लग गए डीलरशिप से, आपने फोर डब्ल्यू लेनी है, आपको फोर डब्ल्यू लेनी है। नहीं, हम वो सब करते ही नहीं है। ये सर्विस सिर्फ आप ही के लिए, ताकि आपके डाउट्स क्लैरिफाई हो सके। और जो टीम है हमारी वो एक टीम ऑफ एक्सपर्ट्स है जो सारी गाड़ियां चला चुकी है और वो आपको बताएंगे आपके लिए सही गाड़ी कौन सी है, ताकि आप गलत गाड़ी के साथ एंड अप ना करें। ये प्रोजेक्ट हमने सिर्फ आपके बेनिफिट के लिए चलाया है। अब आप पूछोगे कैसे करें, चले जाइए motoroctane डॉट कॉम पे, वहाँ कार कंसल्टेंसी पे चले जाइए, वहाँ पे अपने कुछ डिटेल्स भर दीजिए एंड कॉल टाइम बुक कीजिए विथ एन एक्सपर्ट। लेकिन motoroctane को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि हम आपके लिए रोजाना पहुंचाते हैं बहुत ही डिटेल्ड रिव्यूज, जिससे आपका कार बाइंग बहुत आसान हो जाता है। So that's all we have for right now. मिलेंगे कल फिर से एक नई वीडियो के साथ दोस्तों। Take care, drive safe, see you tomorrow, bye.